प्रणाम मित्रों, आज हम बात करेंगे ओशो की सबसे विवादित पुस्तक संभोग से समाधि की ओर। जी हाँ, यूँ तो ओशो की साढ़े छः सौ पुस्तकें हैं, हज़ारों घंटों की रिकॉर्डिंग है, पर आपको जान के ताज्जुब होगा कि लोग, लोगों का मनोविज्ञान, लोगों के विचार ऐसे हैं कि उनको सिर्फ एक ही पुस्तक हमेशा दिखती है, वो है संभोग से समाधि की ओर। जबकि ओशो ने शायद ही कोई ऐसा विषय होगा जो छोड़ा हो, हर विषय पर ओशो बोलकर गए हैं, लेकिन लोग हमेशा इसी विषय की बात करते हैं क्योंकि लगता है उनके जहन में, मस्तिष्क में यही दबा रहता है। क्या था इस पुस्तक में, क्यों ये इतनी विवादित हुई, इस बारे में हम जानते हैं। जैसे कि टाइटल पे हम देखते हैं संभोग से समाधि की ओर, पुस्तक का नाम था संभोग से समाधि की ओर, लेकिन लोगों ने, मीडिया ने इसको सिर्फ संभोग से समाधि ही सुना या यूँ कहूँ समझा या प्रकाशित और प्रसारित किया, जबकि यह पुस्तक एक यात्रा है, न कि ओर, यानी फर्स्ट पॉइंट से लेकर लास्ट पॉइंट तक, संभोग से लेकर समाधि तक। लेकिन लोगों ने सोचा सिर्फ संभोग की ओशो बात कर रहे हैं और इसको प्रचारित और प्रसारित भी इसी ढंग से किया गया। लोगों को सिर्फ टाइटल से ही ऐसा लगता है, जबकि अंदर ऐसा कुछ नहीं है। पूरी पुस्तक ऊर्जा रूपांतरण के बारे में है। तो ये जो भ्रम है वो सिर्फ संभोग से समाधि नहीं है, संभोग से समाधि की ओर, ओर में एक यात्रा है, ओर में एक योगदान है, ओर में एक चढ़ाव और पड़ाव है। पूरी पुस्तक में ओशो ने उस ऊर्जा के बारे में बात करी है जो ऊर्जा मनुष्य को कुछ भी बना सकती है। जी हाँ, जैसे आप खाना खाते हैं, सोते हैं, तो जब खाना खाते हैं, सोते हैं और आपकी एक ऊर्जा बनती है, उस ऊर्जा से आपके अंदर ताकत आती है और आप कुछ भी काम करते हैं, फिर चाहे आप सितार बजाएं, फिर चाहे आप गाली दें, आप चित्रकारी करें, ऑफिस जाएं, ड्राइविंग करें, बंदूक चलाएं। कहने का मतलब ये वही ऊर्जा होती है जो सृजनात्मक या विध्वंसात्मक कर्मों में लगती है। ओशो ने यही समझाया है कि हमारी जो ऊर्जा है, मनुष्य की जो ऊर्जा है, जैसे साइंस कह, एनर्जी कहती है, उसे डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, हम उस एनर्जी को नहीं मार सकते। हाँ, लेकिन उस एनर्जी को हम रूपांतरित, ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ओशो कहते हैं कि यही ऊर्जा जब नीचे की ओर, नीचे के तल में जाती है तो वासना बनती है। यही ऊर्जा जब ऊपर की ओर उठती है तो प्रार्थना बनती है। सीढ़ी एक ही है, वो बहुत उदाहरण के साथ समझाते हैं कि सीढ़ी एक ही है, इसी सीढ़ी से आप नीचे उतर सकते हैं, इसी सीढ़ी से आप ऊपर चढ़ सकते हैं। तो ओशो ने उस सीढ़ी का उदाहरण देते हुए इस पुस्तक के बारे में और इस विषय के बारे में कि संभोग से कैसे समाधि फलित होती है समझाया, लेकिन लोग संभोग तक अटक गए। इतना ही नहीं, ओशो ने इस पुस्तक के माध्यम से ऊर्जा का वैज्ञानिक महत्व समझाया है। ओशो ने बताया है कि कैसे ये जो ऊर्जा है जो सेक्स में उतरती है, संभोग में उतरती है, ये पूर्ण रूप से वैज्ञानिक है और कैसे इसको वैज्ञानिक उपयोग करके हम ऊपर की ओर बह सकते हैं और इससे मुक्त हो सकते हैं। ओशो कहते हैं कि आपको उस पायदान पर चढ़ना है, लेकिन आपको उस पायदान पर रुके नहीं रहना है, आगे भी चढ़ना है। मान के चलिए जैसे आपको छत पे पहुंचना है तो छत के लिए आपकी पहली सीढ़ी ज़रूरी है, दूसरी सीढ़ी ज़रूरी है, तीसरी सीढ़ी ज़रूरी है, लेकिन आप छत पे पहुंचना चाहें और पहली सीढ़ी से कदम ना हटाना चाहें, ये संभव ज़रा भी नहीं है। आप ट्वेल्थ क्लास में जाना चाहें, आप डॉक्टर बनना चाहें और आप कहें कि मैं नर्सरी में रहना चाहता हूं क्योंकि नर्सरी इजी है, तो आप कभी भी डॉक्टर या जो भी आपका लक्ष्य है वहां तक आप नहीं पहुंच पाएंगे। तो ओशो पहली सीढ़ी के विपक्ष में नहीं है। ओशो ये कहते हैं कि पहली सीढ़ी अनिवार्य है, ज़रूरी है, आप उससे किनारा नहीं कर सकते, आंख नहीं बंद कर सकते, उससे होकर गुजरना ज़रूरी है, लेकिन गुजरना तो पड़ेगा ही। पूरी जो पुस्तक है इसी पर है। लेकिन एक आम आदमी सोचता है न जाने इस पुस्तक में संभोग की कला सिखाई होगी और न जाने कौन से गुप्त रहस्य बताए गए होंगे। जबकि सच बात तो ये है कि बड़े-बड़े वैज्ञानिक से लेकर सेलिब्रिटीज़ तक कहते हैं कि इस पुस्तक को हर मियाँ बीबी को, हर प्रेमी को, प्रेमिका को पढ़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि यह पुस्तक प्रेम के बारे में बताती है, अपने वैवाहिक संबंधों को सुधारने में बताती है, अपनी ऊर्जा के रूपांतरण के बारे में बताती है, सही प्रेम के बारे में बताती है और प्रेम से उपजी जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे वो ईर्ष्या है, मोह है, या यूँ कहो कि चिंता है, उन सबका भी कहीं ना कहीं ये निदान करती है, तभी वो सही सुख प्रेम में पहुंचती है। इस पुस्तक के माध्यम से हम पहली बार समझते हैं कि समभोग यानी बराबर मात्रा में किया गया भोग ही संभोग है। तो जब इस ढंग से हम इसको भोगते हैं तो इससे हम ऊपर उठ सकते हैं। अब फैसला हमारा है, हम नर्सरी में रहना चाहते हैं, क्या हम पहली सीढ़ी पे रहना चाहते हैं, तो फिर हम शिकायत नहीं करेंगे छत पे नहीं पहुँचे, या यूँ कहो कि हम लोग अपने लक्ष्य तक, उस एजुकेशन तक या उस विषय तक नहीं पहुँचे जो हम करना चाहते थे। क्यों? क्योंकि हमने वही चुना। तो ओशो ने उस विषय पर बात की, लोगों ने वही शब्द सुना और लोगों को लगा कि ओशो तो इसकी पैरवी करते हैं और लोगों ने इस किताब को एकदम खारिज कर दिया। इस पुस्तक के माध्यम से ओशो एक बात ये भी समझाते हैं कि जो मनुष्य है वो आनंद का भूखा है, सुख का भूखा है, खुशी का भूखा है, ये उसकी नैसर्गिक ज़रूरत है। लेकिन वो आदमी को सीधा कैसे बताएँ कि समाधि क्या होती है, समाधि के बारे में कैसे समझें? क्योंकि अब तक मनुष्य ने ऐसी स्थिति जिसे हम आनंद की बात करते हैं, परमानंद की बात करते हैं आम भाषा में, उसने अब तक सिर्फ संभोग से ही जानी थी। तो इसीलिए ओशो को संभोग से शुरू किया। ओशो ने महसूस किया कि अगर वो ये बात बताना चाहते हैं कि जो टेम्परेरी आनंद है वो कैसा और परमानेंट आनंद में क्या अंतर होता है, महासुख कैसा होता है, उसके लिए उन्होंने उस सेक्स की बात करी जो आदमी जानता है, जिससे उसका परिचय है, जिससे उसका संवाद है। ये वो समय होता है संभोग का जब स्खलन के दौर स्त्री पुरुष पहली बार निर्विचार होते हैं, आनंदित होते हैं और भूल जाते हैं तमाम तरीके के दुख को। तो ओशो यही कहना चाहते थे कि जो सुख तुम अपने संभोग के वक्त महसूस करते हो, वही सुख तुम हमेशा आ, समाधि में महसूस करते हो, वही महाभोग है। लेकिन वो कैसे समझाएं, उसके लिए आपको पहले वो बताना पड़ेगा जो उसका सूक्ष्म रूप है। तो ओशो ने इसीलिए संभोग का उदाहरण लेते हुए, क्योंकि आदमी अब तक उसको ही जानता था, उसी को ही समझता था, उससे ही उसका परिचय था, तो ओशो ने बताया कि कैसे आप जब वो वाला सुख तब महसूस करते हो कुछ सेकंड के लिए, कुछ मिनट के लिए, फिर दोबारा वो गतिविधि दोहराते हो कुछ दिनों बाद। क्यों? क्योंकि हम आनंद चाहते हैं, सुख चाहते हैं। तो यही आनंद जो तुम्हें अब मिल रहा है वो परमानेंट कैसे हो सकता है, वो ओशो दिखाना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने संभोग पर बोला। लेकिन वो संभोग से समाधि की ओर ले जाना चाहते थे और वो लेके भी गए। जिन लोगों ने समझा वो वहाँ तक पहुँचे भी, वरना कुछ लोग सिर्फ संभोग पर ही अटक गए कि ओर यानी समाधि तक नहीं पहुँच पाए। ये जो पुस्तक है, काम से राम की ओर, वासना से प्रार्थना की ओर, देह से चेतना की ओर, पदार्थ से परमात्मा की ओर अग्रसर होने की विधि का वर्णन है। इतना ही नहीं, हमारे मंदिरों में जैसे अजंता एलोरा की बात करें या हम खजुराहो की बात करें, तो ये जो काम वासना पर बहुत बोला गया है, उसके चित्र उकेरे गए हैं, मूर्तियां उकेरी गई हैं। इतना ही नहीं, शिव ने पार्वती को जो भैरव तंत्र में कहा है, वो हमारे ग्रंथों में भी उसकी खूब चर्चा मिलती है कि किस तरह उन्होंने इस कला की इस संभोग की मैथुन क्रिया के बारे में पूरे विस्तार से, उसके विज्ञान के बारे में, उसके सौंदर्य के बारे में, उसके सही संभोग उपभोग के बारे में बताया है। ये वर्षों से था, युगों से था। ओशो ने उसी का वैज्ञानिक रूप प्रकट किया, लेकिन लोगों को लगा कि ओशो सिर्फ संभोग पर बोल रहे हैं, वो इस पर अटक गए और पुस्तक कुछ का कुछ रूप ले गई। लेकिन जिन्होंने इसको पढ़ा है वह जानते हैं इस पुस्तक में क्या है। बवाल उन्हीं लोगों ने मचाया जिन्होंने इसे नहीं पढ़ा। जिन्होंने इसको पढ़ा है वो आज समाधि की ओर अग्रसर हैं और आनंदित हैं, परम आनंद की ओर उठ रहे हैं। आशा है इस पुस्तक से जुड़ी जो भी आपकी भ्रांति थी, जो भी आपका असमंजस था, वो साफ हुआ होगा। धन्यवाद।